अच्छा आप सबने ओलेवूर की फिल्में तो देखी हूंगी जिसमें एक स्पेस्षिप होता है जब वह दर्टी पे रुखता है तो उसमें से कुछ एलियन निकलते हैं जो की देखने में बहुत ही अजीब और ड्रावने होते हैं उनहीं फिल्मों को देखकर एक संकी ने एलियन बनने की ठान ली इस चकर में उसने अपना ना, कान, होट और यहां तक की अपनी दो अंगुलियों भी कटवा ली उस संकी का नाम है एंथनी लोपेडो जो की फ्रांस का रहने वाला है एंथनी ने सबसे पहले अपना ना, कान, होट कटवाए और उनको एलियन जैसी डिजाइन दी जिससे की वो एक्चुल में एलियन जैसा लगे और अब इन्होंने अपनी दो अंगुलियों को भी कटवा लिया है उन्होंने यह सरजरी मेक्शिको में करवाई उन्होंने ऐसा इसलिए कि उनका हाथ एलियन की तरह एक जीब पंजे वाला दिखे एंथनी ने अपनी आँखों के अंदर भी टेटू करवा रखा है एंथनी की उमर्ट 30 साल है और उसने अपने पूरे सरीर पे टेटू बदवा रखे हैं जिससे की वो पूरा एक बलेक जैसा दिखता है या एक बलेक एलियन जैसा बनना चाहता है यही नहीं इसने बलेक एलियन बनने के लिए ना जानी कितनी सरजरी करवाई है इसके बावजूद एंथनी का कहना है कि उसे पूरी तरह बलेक एलियन बनने के लिए अभी भी 35-35 बदलाव की और जरूरत है अपने अंदर क्योंकि एंथनी का सपना है कि वो एक बलेक एलिय पड़ता है और साथ में कंटेंट के साथ में और की कुछ इजरे में डालनी पड़ती उसमें इसलिए हमें अच्छी काशी मैनत करने पड़ जाती है तो मैं बस आप से इतनी रिक्रेश्ट करूँगा कि आपको मेरे वीडियो तक लगता है तो वीडियो को लाइक कीजी और आने वाले से वीडियो को नुट्विकेशन आप मोबाइल पर आ जाएगा